Hello friends, welcome to hearty and healthy kitchen. तो दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी लेकर के, जो कि है Tikka Bytes की रेसिपी। ये बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट से, घर के बेसिक चीज़ों से बनकर, बहुत ही कम चीज़ों से बन करके तैयार होती है और इसका फ्लेवर बहुत ही मज़ेदार होता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसको बना करके 10 से 15 दिन तक फ्रिज में स्टोर करके इसके मज़े ले सकते हैं। तो चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं हमारा बहुत ही स्पेशल टिक्का बाइट। इसको बनाने के लिए हम सबसे पहले एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे और इसमें ले लेंगे तीन कप पानी। मेज़रमेंट का ध्यान रखें, जिस कप से आप पानी मेज़र करेंगे उसी कप से अब हम ले लेंगे दो कप Suji. फ्लेम हमारा बिल्कुल ही लो है, पानी को गर्म होने के बाद हमने फ्लेम को लो कर दिया है। अब इसे एक हाथ से डालते जाए, दूसरे हाथ से चलाते जाए ताकि इसमें किसी भी तरह की लम्स ना जमे। Suji बहुत ही जल्दी पानी को सोख लेती है, तो आप देख सकते हैं Suji काफ़ी गाढ़ी हो गई। Suji के फूलते ही अब हम इसमें डालेंगे दो कप ग्रेटेड बॉयल्ड आलू। ये तीन मीडियम साइज़ के आलू है जिनको मैंने बॉईल करके ग्रेट कर लिया है। इसे भी इसमें डालकर Suji के साथ पूरी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो आलू और Suji के मिक्स होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक बड़े साइज़ का अनियन फाइनली चॉप्ड किया हुआ। अगर आपके पास छोटा अनियन है यानी छोटे साइज़ की प्याज है तो आप इसको दो प्याज का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो Suji, आलू और प्याज आपस में पूरी तरीके से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें डालेंगे एक table spoon chilli flakes. Chilli flakes से ये दिखता भी काफ़ी सुंदर है, इसमें एक बहुत अच्छा सा तीखापन ऐड होता है। एक टीस्पून सॉल्ट। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को हम यूं ही चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे कि हमारा फ्लेम अभी बंद नहीं हुआ है, ये अभी तक लो फ्लेम में चढ़ा हुआ है। सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे ग्रेटेड धनिया। हरा धनिया को भी डाल करके हम इस सभी चीज़ों को पूरी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये सभी चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स हो गई है। काफ़ी बेसिक चीज़ें को मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। अब हम इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। हम इसे पूरा ठंडा नहीं करेंगे, उतना ही करेंगे कि जितना में ये छूने के लायक हो जाए। और ठंडा होते ही इसे हम दो हिस्से में डिवाइड कर लेंगे, क्योंकि हम इसके दो फ्लेवर बनाने वाले हैं। एक है हमारा चटपटा Tikka Bytes और दूसरा है Cheesy Tikka Bytes. तो ये आधा हिस्सा है जिसका हम पहले चटपटा Tikka Bytes तैयार करेंगे। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबल स्पून राइस फ्लोर, एक टेबल स्पून चिकन तंदूरी मसाला। आप किसी और फ्लेवर के मसाले को भी ऐड करके इसको बना सकते हैं। मैं यहाँ पे एवरेस्ट का तंदूरी चिकन मसाला ऐड कर रही हूँ। आप इसे नॉर्मल मसाले में भी तैयार कर सकते हैं। थोड़ा सा सॉल्ट और हाथ को ग्रीस करने के बाद हम इस सारे मिक्सचर को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो ये मिक्सचर हो गया है मिक्स। अब हम ऐसी किसी भी गहरी सी प्लेट ले लेंगे या ट्रे ले लेंगे और उसे ऑयल से पूरी तरीके से ग्रीस कर लेंगे और इस मिक्सचर को इसमें डालकर स्पैचुला के मदद से चारों तरफ फैला लेंगे। इसके जो कोर है इसको भी बराबर कर लेंगे। इसके रेडी होते ही अब हम इसे फ्रीज़र में आधे घंटे के लिए या फिर फ्रिज में एक घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे।
अब हम सेम बॉल ले लेंगे और उसी बॉल में जो बचे हुए आधे मिक्सचर है उसको डाल लेंगे और इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून राइस फ्लोर। दोनों ही Tikka Bytes के मिक्सचर में अगर आप राइस फ्लोर का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं तो आप कॉर्नफ्लोर या कॉर्न स्टार्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें गया एक कप मोज़रेला चीज़। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबल स्पून ऑरिगेनो और one fourth teaspoon chilli flakes. इस स्टेज में आप चिली फ्लेक्स को स्किप कर सकते हैं। सेम प्रोसेस हाथ को ग्रीस करके इन सभी मिक्सचर को मिक्स कर लेंगे। तो ये मिक्सचर हो गया रेडी। इसी तरीके का कोई प्लेट या ट्रे ले करके ऑयल से ग्रीस करके इस मिक्सचर को भी हम इसमें स्पैचुला की मदद से फैला लेंगे और इसे भी सेट होने के लिए फ्रीज़र में आधा घंटा और नहीं तो फ्रिज में एक घंटे के लिए रख देंगे। तो ये देखिए मैंने इसे फ्रीज़र में आधे घंटे के लिए रखा था और ये हमारा चटपटा Tikka Bytes काफ़ी अच्छी तरीके से सेट हो गया है। अब हम इसे एक नाइफ़ की मदद से एक शेप दे देंगे। आप किसी भी शेप में इसे कट कर सकते हैं। मैं इसे यहाँ पे स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ और इसे बहुत ही आराम से स्पैचुला की मदद से एक एक करके निकालेंगे और एयर टाइट डब्बे में रख देंगे। एयर टाइट डब्बे में हम उतने ही Tikka Bytes को रखेंगे जितना को हमें स्टोर करना है। पूरा रखने के बाद उसके ऊपर एल्युमिनियम फॉयल रखेंगे और बाकी बचे Tikka Bytes को भी इसी में रख करके हम ढक्कन ढक करके फ्रीज़र में आराम से 10 से 12 दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। बाकी Tikka Bytes मैंने बचा लिया है क्योंकि मैं इसे फ्राई करके आपको दिखाऊंगी। सेम Cheesy Tikka Bites को भी यूं ही कट करेंगे और एयर टाइट डब्बे में रख लेंगे। एल्युमिनियम फॉयल का इस्तेमाल ज़रूर करें या फिर बटर पेपर, वरना Tikka Bytes आपस में चिपक जाएंगे। ढक्कन ढक करके इसे भी हम फ्रीज़र में रख करके 10 से 12 दिन तक इसके मज़े ले सकते हैं। बस जब खाना है इसे निकालें और गर्मा गर्म फ्राई करें और इसके मज़े ले। बचे हुए Tikka Bytes को अब हम फ्राई कर लेंगे। एक पैन में हम थोड़ा सा तेल लेंगे क्योंकि हमें इसकी शैलो फ्राइंग करनी है। इसे घुमा करके सभी तरफ फैला लेंगे। इसका बेनिफिट ये होता है कि हमारा तेल बहुत ही जल्दी गर्म हो जाता है। अब एक एक करके ये जो हमारा चटपटा Tikka Bytes है उसे हम इसमें रख देंगे। अब हम इसे मीडियम फ्लेम में इसके गोल्डन होने का इंतज़ार करेंगे। तो लगभग तीन से चार मिनट में ये एक साइड से गोल्डन हो चुका है। एक स्पून और स्पैचुला की मदद से हम इसे पलट देंगे और दूसरे साइड से भी इसे गोल्डन कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा चटपटा Tikka Bytes रेडी है। अब सेम पैन में हम फिर से थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे और इसमें हमारे Cheesy Tikka Bites को एक एक करके रख देंगे। इसे भी हमें कुछ नहीं करना है, बस दोनों साइड से गोल्डन कर लेना है। तो लगभग तीन से चार मिनट में ये एक साइड से गोल्डन हो चुका है। सेम प्रोसेस से हम इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद दूसरे साइड से भी इसे गोल्डन कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा Cheesy Tikka Bites भी रेडी है। कितना सुंदर इसका कलर आया है ना, ये देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। ये खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी और healthy है। तो चलिए फटाफट इसे भी निकाल लेते हैं और इसे गर्मा गर्म सर्व करते हैं। तो दोस्तों बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही healthy रेसिपी और कम तेल में शैलो फ्राइंग के ज़रिए बन करके तैयार हुई है ये हमारा चटपटा Tikka Bytes. इसे आप अपने मनपसंद डिप के साथ, धनिया की चटनी के साथ, टोमेटो सॉस के साथ, मायोनीज़ के साथ या किसी भी चीज़ डिप के साथ सर्व कर सकते हैं। बाहर से एकदम ही कुरकुरा और अंदर से बिल्कुल ही सॉफ्ट। चलिए अब मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कि ये अंदर से कितना ज़्यादा सॉफ्ट है।
ये देखिए, ये बाहर से बहुत ही क्रिस्पी दिखाई दे रहा होगा आपको और अंदर से उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट है। ये Tikka Bytes खाने में बहुत ही मज़ेदार होते हैं। आप इसे बना करके रमज़ान में अफ्तार में सर्व कर सकते हैं या इवनिंग के वक्त snacks में इसे ले सकते हैं या फिर आपके घर में अगर आपके बच्चे का बर्थडे है, छोटी मोटी पार्टी है तो भी इसे बना करके सर्व कर सकते हैं। तो मेरी इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और सभी के साथ शेयर करें। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे ऐसी ही किसी प्यारी सी और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।